हालो एस्टूरेंट्स ये वेडियो वैशे एस्टूरेंट के लिए जिन्होंने हाल में ही HTML को शीखा है इस वेडियो में हम सिर्फ HTML के माध्य हमश्यर डिजाइन पैटर्न को रेडि करेंगे ये थोड़ा शब मेनिंफुल है जरा देखिए यहां लोगो शेट किया जा सकता है अगर आपके पास पिक्चर के रूप में लोगो नहीं है तो उसके इसमें ब्रैंट नेम का जो फॉस्ट लेटर होका उसको आप ऐसे डिजाइन कर सकते हो लोगो के रूप में और इसका फॉन्ट स्टाइल कुछ है स्पैसिफिक रखेंगे जिससे लोगो की तरह ये दिखे उसके बाद यहां देखे आप यहां पर डोमेन नेम डिफाइन कर सकते हो शाथ ही साथ इसके नीचे में निउज है और यह रहाप का सेक्षन वाला हिस्चा यहां पर वेब्साइट से रिलेटेट कुछ इंपोर्टेंट चीजों को डिफाइन कर सकते हो उसके साथ साथ सबस इसके बाद यह जो में एरिया है जहां वेब्साइट की सारी इंपोर्टेंट चीजों को आप रखेंगे उसे कहा जाता है सेक्षन और वेब्साइट में जो सबसे नीचला हिस्सा है जिसमें आपने बाड़े में इन्फ़रमेशन राइट किया है इसे कहा जाता है फुटर तो पहले हमें header को बनाएंगे यानि की logo और यह जो domain name defined है उसमें वैसे इस domain name पे अगर आप विजिट करते हो webinstitute.com पे और अगर आप software engineering पे क्लिक करोगे तो आपको हमारे online software engineering classes के बाड़े में पता चलेंगी इसमें जो भी language आप शीखोगे सब में आपको softest website application बगारा बनाना शिखाया जाएका बैतर information के लिए आप आमारे executive को ओफिस आवर में call करे ताकि वो आपको शारी information देदे यहाँ देखे मैंने html के basic structure को राइट करके रखाया सबसे पहले center tag को शुरू करके बंद करेंगे क्योंकि यहाँ देखे पूरा का पूरा design center में मौजूद है तो इस name दूसरे table में menu तीसरे table में यह black वाला डबा और चोथे table में आपका footer so पहला table create करने के लिए table tag को शुरू करके ऐशे बंद किजिए अगर आपको अंदाजा ना हो कि क्या width height देना चाहिए तो table में कोई width height नहीं देंगे width और height देंगे हम TD में so पहले TD में display करना है W को अग लोगों को इस प्रकाश सेट कर देंगे फिल हाल मेरे पास photo नहीं है लोगों के लिए तो मैं w write कर देता हूँ उसके बाद अगला TD create कीजिए इसमें आपको domain name define करना है so web institute का domain name क्या है web institute.com यहां देखे रन करने पे आशा दिखा अब धियान देजिए जरा अगर आपको TD में बीजी कलर attribute को पास करेंगे तो मैंने यहां पे बीजी कलर सेट कर दिया डबल फ डबल जीरो फोर थरी यह डीप डेड का hex code है इसके वज़ा से यह देखे ऐसा कलर आया अब मुझे सिर्फ text को design करना है तो पहले तो arrange कर लेंगे सही से text को इस प्रकार से font tag को शुरू की मुझे डबलू का design change करना है तो मैं font में face attribute का इस्तमाल करूँगा और फिर design का नाम write करूँगा अगर आपको design के बाड़े में पता ना हो तो note pad open करेंगे और format के font पे click करेंगे यहां देखे यह सारा design का नाम है जो design आपको पसंद आए यहां से नाम हम copy कर लेंगे और यहां पे write कर देंगे तो मैंने एक design write किया वहां से देखकर 4 अब मुझे color change करना है तो मैं इसका color define कर देता हूँ white इस तरह से color attribute को पास करेंगे और ऐस से color का नाम देंगे मुझे size define करना है तो मैं size attribute का इस्तमाल करूँगा और define कर दूँगा 20 और run करने पर यह देखे ऐस दिखा अब जरा इस td का विर्थ वगरा बढ़ाते मैंने विर्थ define कर दिया 80 ध्यान से देखे मैंने विर्थ बाद में बढ़ाया क्योंकि मुझे अंदाजा नहीं था कि w का ऐसा दिखेगा अब w जैसा दिखेगा उसी साब से मैं विर्थ बढ़ाऊं का तो मैंने विर्थ दिया 80 टेस्ट करने पर आशा दिखाई दिया अब मैं चाहता हूँ डबलू सेंटर में हो तो किस डबबे के सेंटर में डबलू होगा टीडी वाले डबबे के इसलिए हम टीडी में अलाइन एट्रिब्यूट को पास करके इसका वैल्यू सेंटर रखेंगे तो आशा करने से आपक बीजी कलर जरूरत के अनुचार डिफाइन कीजिए मैंने इसका बीजी कलर डिफाइन कर दिया ब्लैक इसका विर्थर डिफाइन कर देते है 900 पिक्सल एक और चीज़ का धियान रखेंगे अगर टीर के अंदर किसी टीडी में हाइट है तो उसी टीर के अंदर दूसरे टीडी में हाइट दे दिया तो इसी टीर के अंदर जितना भी टीडी होगा ऑटमेटिक उसका भी हाइट एडेंज हो जाएगा जैसे इसका हाइट 40 है तो ऑटमेटिक इसका हाइट 40 हो जागा इसलिए हमें 40 डिफाइन करने के अवशकता नहीं है मुझे टेक्स्ट को डिज हमाल किया डिजाइन का नाम रखता हूँ सेंचूरी गौथिक इसका साइज डिफाइन कर देता हूँ 20 और फिर इसमें कलर डिफाइन कर देता हूँ वाइट रन करने पर ये देखे आशा दिखाई दिया मुझे सेंटर में रखना इसे तो ये जो टीडी है इसमें मैं इसमेटिक ये बोल्ड दिखा आपको इसके बाद मुझे वाबशाइट का मेन्यू बनाना है शो पहला टेबल टैग जहां पर आपका बंद हो ये टेबल टैग बंद हुआ इसके बाद अगले टेबल टैग को आप शुरू करो मुझे इसके विर्थ हाइट के बारे में दिखेगा एक टीर शुरू करके बंद किजी और इसके अंदर उतना टीडी शुरू करेंगे जितना आपके पास मेन्यू हो तो मुझे टीडी के अंदर के टेक्स्ट को डिजाइन करना इसलिए टीडी के अंदर मैं फॉन टैग को शुरू करके बंद करूंगा और इसके अं हूँ WF0043 डबबा के सेंटर में दिखना चाहिए शारा मेन्यू इसलिए अलाइन में सेंटर पास करेंगे टेस्टिंग करने पर यह देखे ऐसा दिखा अब आपको जीतना मेन्यू बनाना है उतना बार TD Tag को शूरू करके इसके अंदर बन्द करते चलिए मुझे 6 मेन्यू बनाना है सलिए मैने 6 बार TD Tag को शूरू करके बंद किया यहाँ पर मेन्यू के content को change कर देंगे images और फिर मैं यहां डिफाइन कर देता हूं कॉन्टेक्ट आश रन करने पर यह देखिया ऐसा दिखाई दिया अब इसके बाद ब्लैक वाला डबा क्रियेर करना इसके ठीक नीचे तो यह जो टेबल टेक जहां आपका बंध हो उसके बाद दूसरा टेबल टेक शुरू करके हैने 990 विर्थ रिफाइन कर दिया हाइट दीजे 600 और बीजी कलर डिफाइन कर दीजे ब्लैक हमें एक ही डबा बनाना इसलिए इसके अंदर एट लिस्ट एक टीर और एक टीरी होना चाहिए तभी वो दिखेगा यहां देखे ब्लैक का स्पेलिंग शाही से राइट करेंग तो मेन्यू के हाइट पर देंगे जैसे यह देखे मेन्यू का हाइट 40 है तो फूटर का हाइट भी अगर 40 देते हैं तो अच्छा दिखेगा फूटर इसमें मैं बेकड़ून कलर चेंज कर देता हूँ डबल डबल जीरो फोर थ्री उसके बाद जो यह टीडी है आपका इसम सेंटर में दिखना चाहिए टेक्स्ट इसलिए यहाँ पे अलाइन में सेंटर पास कर देंगे और फिर इसके बाद इसको फॉंट से लोग करेंगे ताकि हम इसका डिजाइन वगरा चेंज कर सके शो मैंने इसका कलर चेंज कर दिया हुआ इसमें फेस में डिफाइन कर देता सेंचूरी गौथिक देखले जे सेंचूरी गौथिक आशें राइट करेंगे सी कैपिटल होगा जी कैपिटल होगा साइज उछोड देता हूँ ऑटोमेटिक आरेंज हो जाएगा रन करने पर यह देखे आशा दिखाई दिया तो इस तरह से हम डिजाइन पैटर्न को मेंटेन कर सकते है बीना स्विये से सीखे हुए आप स्टाटिक वैब साइट यानि की इनफोर्मेशन देने वाली वैब साइट इजी रूप में बना सकते हो HTML के माध्यम से बस आपको टेबल थोड़ा बहुत अच्छी तरह से आना चाहिए अब अगर आपको शीखने को मिला है तो हमारी वैब साइट पे विजिट करे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करे हमारे वीडियोज को देखने के लि घ्रॉआ करे माध्यस करे वीडियो रुड़ाاع भी वीडियोज करे वीडियोज को शीखने को दॉखने काजीब पोरॉट मिले के लिग आपत अपको भीडियोजी